Hello everybody, how are you all? I hope each one of is fine and doing great in your studies. So इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ bank of India CREDIT OFFICER का जो स्कोर कार्ड है और साथ ही साथ एफसीआई का रिजल्ट, क्योंकि काफ़ी लोग पूछ रहे थे। और साथ ही साथ आप लोग भी ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि कितने लोगों ने इसका फॉर्म फिल किया है बैंक ऑफ इंडिया का। ठीक है, मैंने उस दिन भी पूछा था तो बहुत ही कम कमेंट्स थे कि किन किन लोगों ने इसका फॉर्म फिल किया है, तो मुझे जानना था। ठीक है, इसलिए कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ जो मैं आपके साथ स्कोर शेयर करने वाली हूँ, अगर आपके में कोई एरर नहीं होती है स्कोर में, मॉक टेस्ट में, तो भी ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मैंने मॉक दिया है तो मुझे तो बिल्कुल भी समझ नहीं आया। एंड जब से चेंजेस आए हैं प्रैक्टिस मॉक में, मैं ये मॉक दे भी नहीं रही हूँ, बट इसके जो मॉक हैं वो फाइव फाइव ही अवेलेबल हैं हर प्लेटफॉर्म पर जो पेड हैं। तो अभी एग्ज़ाम बहुत दूर भी नहीं है, बहुत पास भी नहीं है, इसलिए मैंने सोचा पहले करंट अफेयर कर लेते हैं, देन मॉक टेस्ट स्टार्ट करते हैं। तो जितने फ्री मॉक दे रखे हैं जो मैंने नहीं परचेज़ कर रखे, तो मैंने उससे ही स्टार्ट किया। और सबसे मैंने प्रैक्टिस मॉक का मॉक दिया था, ये फर्स्ट वाला जो फ्री है। और भी प्लेटफॉर्म पे जो होंगे मैं देती रहूँगी और आपके साथ शेयर करती रहूँगी। तो आप देख सकते हैं कि इसका स्कोर कैसा है और अटैम्प्ट कैसे क्या रहे थे। ठीक है, तो ये कुछ ऐसा स्कोर आया है और अटैम्प्ट वगैरह का आप नीचे देख लीजिए, क्योंकि मुझे बिल्कुल भी समझ नहीं आया। और इनकरेक्ट क्वेश्चंस में इन्होंने ज़ीरो ज़ीरो दे रखा है, जबकि दो दो तीन तीन क्वेश्चन सब में रॉन्ग हैं मेरे। और इंग्लिश सेक्शन का जैसे कि ट्वेंटी थ्री मैंने अटैम्प्ट किए थे और मार्क्स मेरे आए हैं थर्टी, उस पर भी परसेंटाइल क्या दे रखा है इन्होंने फोर्टी एट पॉइंट समथिंग। ठीक है, तो ये सारे एरर्स थी। और ये कौन सा सेक्शन है, हाँ रीजनिंग सेक्शन मैंने किए ज़रूर थर्टी फोर क्वेश्चन थे, बट मेरे मार्क्स जो दिख रहे हैं इसमें, हाँ ठीक है मान लेते हैं, क्योंकि पूरे थर्टी सिक्स नहीं हो सकते, या फिर जो भी इन्होंने मार्किंग की हो मुझे नहीं पता। आई थिंक हाँ थर्टी फोर अटैम्प्ट किए हैं मैंने। ठीक है, क्योंकि सिक्सटी मार्क्स का है और इसमें कुछ क्वेश्चंस आपके हो सकते हैं दो मार्क्स के या वन पॉइंट फाइव ऐसे करके होंगे क्वेश्चंस। ठीक है, वो सारी चीज़ें, बट एरर जो उन्होंने इनकरेक्ट क्वेश्चन में ज़ीरो लिख रखा वो मुझे नहीं समझ में आया। तो ये सारी चीज़ें हैं। And the most important thing कि आपके इस एग्ज़ाम में इंग्लिश का कोई मतलब है रोल क्वालिफाइंग है, बट जो आपकी ओवरऑल जिससे मेरिट बनने वाली है उसमें मार्क्स को नहीं ऐड किया जाएगा, चाहे वो डिस्क्रिप्टिव हो आपका, चाहे कॉम्प्रिहेंसिव पार्ट हो, तो इसमें भी इन्होंने नहीं ऐड करना चाहिए था, लेकिन उन्होंने सारे मार्क्स ऐड करके यहाँ पर टोटल दे रखा है। जैसे L I C double A O में था कि कोई भी आ, मतलब इंग्लिश सेक्शन नहीं ऐड कर रहे थे, सिर्फ क्वांट रीजनिंग से आपकी कट ऑफ बनी है, आ, मतलब बनती थी और टोटल स्कोर उसी से आ रहे थे। तो इसमें भी ऐसा ही है, बट इन्होंने इसको ऐड कर दिया है इसमें। ठीक है, तो इस तरह की एरर्स थी, तो मुझे नहीं समझ में आता है प्रैक्टिस मॉक, फिर भी मैंने दे दिया, फ्री था, मुझे नहीं पता था कि ऐसा स्कोर आएगा। बाकी हमको दिखा देती हूँ कि रॉन्ग है। ये रहा इंग्लिश सेक्शन जिसमें मेरे सेवन क्वेश्चंस रॉन्ग हैं, ठीक है, और उन्होंने ज़ीरो दिखा रखा था। इसमें भी दो, तीन क्वेश्चंस रॉन्ग है, ये रीजनिंग सेक्शन है हमारा। और जी में मुझे खास, खास कुछ आ नहीं रहा था, जो पहले मैंने पढ़ा था जितने क्वेश्चंस मुझे आ रहे थे वही मैंने कुछ ही क्वेश्चंस किए हैं, जिसमें से चार क्वेश्चन रॉन्ग भी हैं। और ये डी आई सॉरी हाँ डेटा एनालिसिस इंटरप्रिटेशन का था, तो उसमें भी दो क्वेश्चन रॉन्ग हो गए। ठीक है, और ये पहला क्वेश्चन में जैसे आप देख सकते थे टाइम दिया वो थी केसलेट। ठीक है, थोड़ा सा मैंने बनाने की बहुत कोशिश की बट नहीं बना। तो ये सारे चीज़ें थी। और बट फिर भी अगर आपके में आप मॉक टेस्ट देते हैं, ठीक है, आपके मेरा नहीं आती है, आपके स्कोर ठीक ठाक आ रहा है तो आप बताइएगा। बट मेरे में तो ऐसे ही स्कोर आया है, कुछ लोगों में नहीं शो करता है इस तरीके से, ठीक है। तो आप लोग अपना स्कोर ज़रूर शेयर करना। अब बात करते हैं एफ के रिज़ल्ट की। तो आ, मतलब पीडीएफ में मैंने सर्च किया था उसमें नहीं शो करता, बट मैंने एडमिट कार्ड में आज चेक किया था तो उसमें नहीं हुआ है मेरा, ठीक है, एफसीआई में। बाकी और कोई चीज़ है नहीं मेरे पास शो करने के लिए, लाइक उसके मार्क्स एंड कट ऑफ कुछ भी नहीं रिलीज़ हुआ है अभी, अदरवाइज़ पता चल जाता कि कहाँ पे क्या लैक हुआ है। आई थिंक जीएस ही था, और दूसरी चीज़ मैंने आपको बता ही रखी थी क्वांट में जो चीज़ें हुई थी, और बाकी चीज़ों को मार्क्स आने के बाद ही पता चलेगा, और उसके मार्क्स तो आई थिंक फाइनल रिजल्ट के बाद आते हैं। जो भी है अब जो हो गया, ठीक है, रिज़ल्ट तो आ चुका है। एंड जिन लोगों का एग्ज़ाम है फिफ्थ ऑफ मार्च को, आप लोग अच्छे से प्रिपेयर कीजिए और आपके एग्ज़ाम के लिए ऑल द बेस्ट. सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो चीज़ है जो मैंने दिया है, मैं अपने एक्सपीरियंस आपको बता देती हूँ, छोटी सी चीज़ कि आप जीएस कर लो, इतना कम टाइम है, क्योंकि जीएस के क्वेश्चन जो आपको आ रहे होंगे, करंट अफेयर है आपका, वो आप कर लोगे। बाकी जो सेक्शन है आपके क्वांट रीजनिंग इंग्लिश की बात करें, वो इजी होगा आपका। जैसा कि आप देख सकते हैं जो सेक्शनल टाइमिंग डिवाइड है, जो इतने क्वेश्चंस दे रखे हैं, उस टाइम पीरियड में आप कितना कर लोगे उस हिसाब से लेवल आप जज कर सकते हो कि कैसा लेवल होने वाला है। तो उसमें आपको दिक्कत नहीं आने वाली है अगर आपने ऑलरेडी मेंस दे रखे हैं, प्रीलिम्स एग्जाम से आप सब दे रहे हो, ठीक है, वो सारी चीज़ें आपको पता है, ठीक है। तो जो मेन आपका रहेगा स्कोरिंग और वही आपको सिलेक्शन जो दिलाएगा, तो इन लास्ट के डेज़ में आप जीएस कर लो, और जो करंट अफेयर है बस वही है, बाकी सारी चीज़ें आप चाहो तो पूरा दिन तो वैसे भी कोई नहीं पढ़ सकता जीएस, ठीक है। तो आप एक मॉक दे सकते हो, उससे आपका फ्लो में भी बने रहेंगे आप, स्पीड वगैरह जो भी आपका इशू है, और साथ ही साथ आपका जीएस भी प्रिपेयर होता रहेगा, ठीक है। तो लास्ट डेज में आप यही करो, जितना आप रिवाइज़ कर सकते हो, जितनी जीएस आप पढ़ सकते हो, और साथ ही साथ कोई पीडीएफ या बुक लेके मत बैठ जाइएगा, ठीक है, कि पूरा जीएस आपको कवर करना है। बहुत सारी क्लासेस चल रही हैं, मैराथन क्लासेस, ठीक है, मैंने ऑलरेडी बता रखा है, आप वो कर सकते हैं, शीतल मैम करा रही हैं, और, और जीएस की क्लास तो मुझे नहीं पता है, अगर आप लोगों को नीड हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन बता दीजिएगा, मैं सर्च करके बता दूँ। लेकिन सबसे बेस्ट क्लास मुझे उन्हीं की लगी जो मैराथन क्लासेस मैम ने कराई हैं, क्योंकि मैंने प्रीलिम्स में किया था और उसमें से बहुत क्वेश्चंस आए थे, क्योंकि जीएस इतना आपका वास्ट है, नहीं समझ में आता कौन सा क्वेश्चन आएगा कौन सा नहीं आएगा, लेकिन जो मैम के क्वेश्चंस कराए थे उन्होंने बहुत सारे क्वेश्चन वहाँ देखने को मिले थे, तो आप चाहें तो उनकी मैराथन अटेंड कर सकते हैं, ठीक है। और बाकी अपना ये बताइएगा ज़रूर कि किन लोगों ने बैंक ऑफ इंडिया का फॉर्म फिल किया है, और साथ ही साथ इस मॉक के जो स्कोर्स हैं आप वो भी शेयर कीजिएगा, और आपके एफ सी आई जिन लोगों का हो गया है कॉन्ग्रेचुलेशंस, और अपना एग्ज़ाम की मेंस के एग्ज़ाम की बहुत अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए। Thank you everyone and good night.